रिल्मी का मोस्ट स्टाइलिश चेंपियन स्मार्टफॉन लाँच किया गया है मीनी कैपसोल अल्ट्रा स्लिम डिजाइन के साथ कौन की अन्बॉक्सिंग देखिए इस वीडियो में उर्दू पॉइंट की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल की आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाले वीडियो से बाख़बर रह सकें वेल्कम तू अन्बॉक्सिंग वीडियो और आज हमारे पास अन्बॉक्सिंग के लिए फॉन मजूद है रियल्मी सी फिफिटीवन दा मोस्ट स्टायलिश चैंपियन तो बाकी बाते बाद में करेंगे फॉन की स्पेसिकेशन के बाद में डिसकास करेंगे सब से पहले फॉ हमें में मेंशन नजब आते हैं इनको हम बाद में डिट्यल लाइप साथ इसकेशन करेंगे अगर हम बॉक्स की बाक साइड पर देख यहां पर भी हमें कुछ फीचर मेंशन नजब आ रहे हैं जबके नीचे की तरफ हमें फॉन का आयमई नमबर जो है वो नजब आता है कौन-कौन सी असेसरी मौजूद है, फॉन का डिजाइन कैसा है सबसे पहले फॉन की प्लास्टर क्रप्न को रिमूफ करता है बॉक्स ओपन हो चुकरा और बॉक्स को अपन करता ही सबसे पहले एहां पर एक कंपार्टमेंट मिल रहा है कंपार्टमेंट के ओपर देखे तो यह हमें एक टाग्लाइन असरारी है जो के अर्यालमी की सिगनेचर टाग्लाइन है डेर तू लीप और बैक साइड पर देखे हैं तो यहां पर हमें फॉन का सिम एजटिंग टूल इसके लिए एक साइन मिलता है इसको उपन करते हैं यहां से कप माटपर्ड को उपन करे तो यहां पर हमें बैक साइड पर फॉन का सिम एजटिंग टूल मिलता है इसके बाद यहां पर हमें एक क्विक स्टार्ट गाइड बुक मिलती है साथ ही यहाँ पर हमें कुछ information guide book और booklets मिलते हैं और इसके साथ ही हमें यहाँ पर यह gray color में phone का back cover मिल रहा है इसके बाद मिलता है हमें हमारा realme c51 phone को turn on कर लेते हैं दब तक हमारा phone turn on होता है चेक करते हैं बाकिये accessories को इसके बाद देखें तो यहाँ पर हमें यह charging adapter मिलता है और इसके साथ ही हमें यहाँ पर यह type c charging cable मिल रही है phone turn on हो चुका है इसको जल्दी से start up कर लेता है phone को turn on करने के बाद और start up करने के बाद अगर हम इसके features को discuss करना शुरू करने तो अबसे पहले हम phone के front panel को और इसके display को चेक करते हैं display size की बात करें तो यहाँ पर हमें काफी बड़ा 6.74 इंचिस का display मिल रहा है refresh rate की बात करें तो यह हमें 90 Hz का peak refresh rate प्रवाइड कर रहा है तो पर की तरफ देखें तो हमें एक top notch front selfie camera जो है align हुआ मिलता है और अगर हम इसके display के design को चेक करें तो यह एक flat panel design है और sides पर चेक करें ऊपर की तरफ हमें कुछ edges मिलते हैं लेकिन overall यह एक slim smart phone है phone के color और इसके bag design की बात करें अगर तो यहाँ पर इस design को mini capsule का नाम दिया गया है क्योंकि यह एक slimist phone है और काफी slim smart design है और अगर हम इसके bag design को चेक करें तो यहाँ पर हमें एक shimmery glossy finish के साथ जो है वो phone का bag design मिलता है और अगर हम देखें तो इसकी surface इस तरह सी है कि इस पर fingerprints के जो निशान है वो भी जल्दी visible नहीं होते है तो यहाँ पर की तरफ देखें तो यहाँ पर हमें काफी एक और glossy किसम का बिल्कुल different panel दिया गया है जहाँ पर phone के dual back cameras जो है वो align किये गये है back cameras और design को चेक करें तो यहाँ पर बिल्कुल different panel में camera lenses align किये गये camera lenses के साथ ही अगर हम चेक करें तो यहाँ पर LED flashlight जो है वो सेम तरा के module में align की गई है और अगर phone को थोड़ा सा move करके दिखाऊं तो यहाँ पर camera lenses के around एक इसम की जो है वो glare ग्रियेट हो रही है और यह glare जो है वो phone के back design को और color को काफी trendy look provide कर रही है color को चेक करें तो इस वक्त mint green color में phone हमारे पास मौझूद है इसके लावा market में इसके दो color options available है mint green और carbon black color में phone market में available है phone के बाकी specifications को चेक करें तो यहाँ पर हमें android 13 based software मिलता है इसके लावा यहाँ पर octa cop processor लगाया गया है RAM और ROM के बारे में बात करें तो इसकी storage भी काफी इच्छी है यहाँ पर हमें 64 GB की built-in storage के साथ साथ 8 GB की RAM की facility मिलती है बैटरी के बात करें तो Realme के जो smartphone devices हैं they are always have been known for their fast charging facilities और अगर हम इस phone में battery power और charging की बात करें यह थी आज की unboxing video Realme C51 की phone के बाकि specifications को detail के साथ discuss करेंगे इसकी review video में साथ ही आपको इसकी price के बारे में बताएंगे camera को test भी करके आपको दिखाएंगे सो हमारे साथ रहेगा और देखते रहे और दूपॉइंग